दोस्तों, अगर आप भी महेंद्र सिंह धोनी और विराट कोहली को महान खिलाड़ी मानते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, हैदराबाद के खिलाफ चेन्नई की हार के बाद पाकिस्तान के दिग्गजों ने दिया बड़ा बयान, महेंद्र सिंह धोनी को जिम्मेदार बताते हुए कर दिया सभी को हैरान। जी हां दोस्तों, बिल्कुल सही सुना आपने, चेन्नई और हैदराबाद के बीच खेले गए रोमांचक मैच में चेन्नई की टीम को हार का सामना करना पड़ा, जिसके बाद अब पाकिस्तान के दिग्गजों का बयान सामने आया है। इस बीच शोएब अख्तर, शाहिद अफरीदी से लेकर इंजमाम उल हक, वसीम अकरम ने महेंद्र सिंह धोनी को हार का जिम्मेदार बताते हुए एक ऐसा बड़ा बयान जारी कर दिया है जिसको सुनकर आपको भी अपने कानों पर यकीन कर पाना मुश्किल होगा। तो आखिरकार पाकिस्तान के दिग्गजों ने चेन्नई की करारी हार के बाद क्या कहा ये तो आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है महेंद्र सिंह धोनी, रोहित शर्मा और विराट कोहली में से कौन है सबसे बेहतर खिलाड़ी? अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, चेन्नई और हैदराबाद के बीच हैदराबाद के घरेलू मैदान पर रोमांचक मैच खेला गया, जहां पर इस मैच में हैदराबाद की टीम ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करते हुए चेन्नई की टीम को एक सौ पैंसठ रन पांच विकेट के नुकसान पर बनाने के बाद रोक दिया। हालांकि इसका पीछा करने के लिए हैदराबाद की टीम मैदान पर आई, जहां पावर प्ले के अंदर अठहत्तर रन एक विकेट के नुकसान पर चेन्नई के खिलाफ हैदराबाद ने बना दिए और इसी तरीके से बेहतरीन बल्लेबाजी करते हुए मैच को काफी बड़े अंतर से अपने नाम कर लिया। इस दौरान चेन्नई की टीम की हार के बाद महेंद्र सिंह धोनी को जिम्मेदार ठहराया जा रहा है, क्योंकि महेंद्र सिंह धोनी अंतिम ओवर में तीन गेंद रहने के बाद बल्लेबाजी करने के लिए आए और उसमें भी एक रन बना पाए। ऐसे में उन्हें ऊपर बल्लेबाजी करने के लिए आना चाहिए था, जिसके बाद पाकिस्तान के दिग्गजों ने भी बयान जारी किया है, जिसमें वसीम अकरम ने बयान देते हुए कहा कि इस मैच में चेन्नई की टीम को हैदराबाद के खिलाफ हार का सामना करना पड़ा है, जिसको देखकर मैं काफी ज्यादा हैरान हूं, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि इस मैच के अंदर चेन्नई की टीम को हार का सामना करना चाहिए था। हालांकि हैदराबाद की टीम ने इस मैच के अंदर काफी ज्यादा बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए सभी को प्रभावित किया और बेहतर प्रदर्शन करते हुए जीत दर्ज की है, जिसके चलते चेन्नई की टीम काफी ज्यादा दिक्कत में दिखाई दी है। लेकिन इस मैच में हार के असली जिम्मेदार महेंद्र सिंह धोनी है। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा कि महेंद्र सिंह धोनी टीम के कप्तान नहीं है, लेकिन फिर भी उनको अपनी जिम्मेदारी समझनी चाहिए और ऊपर बल्लेबाजी करने के लिए अब आना चाहिए। तो वहीं इंजमाम उल हक ने बयान देते हुए कहा कि चेन्नई की टीम इस मैच के अंदर काफी ज्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ा है और चेन्नई की टीम अगर इस मैच में हार का सामना करती हुई दिखाई दी है तो उसके पीछे महेंद्र सिंह धोनी का काफी बड़ा हाथ है, क्योंकि महेंद्र सिंह धोनी ने इस मैच के अंदर अपनी जिम्मेदारी को नहीं समझा और बतौर सीनियर खिलाड़ी होने के नाते मात्र दो गेंद खेलने का कार्य किया। ऐसे में उनके ऊपर बल्लेबाजी करने के लिए आना चाहिए था, जिसके चलते चेन्नई की टीम का स्कोर कार्ड काफी बेहतर तरीके से देखने को मिल सकता था। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा कि महेंद्र सिंह धोनी टीम के कप्तान नहीं है, लेकिन फिर भी उनको अपनी जिम्मेदारी समझनी चाहिए और टीम के हित के लिए ऊपर बल्लेबाजी करनी चाहिए। तो वहीं शोएब अख्तर ने बयान देते हुए कहा कि महेंद्र सिंह धोनी का परफॉर्मेंस इस साल काफी ज्यादा बेहतर तरीके से देखने को मिल रहा है। हालांकि उन्होंने सिर्फ एक मैच के अंदर बैटिंग की है और उसे मैच के अंदर उन्होंने बेहतरीन बल्लेबाजी करते हुए सभी को प्रभावित किया है। ऐसे में अगर महेंद्र सिंह धोनी इसी तरीके से बल्लेबाजी करना जानते हैं तो उनको इस मैच के अंदर ऊपर बल्लेबाजी करने के लिए आना चाहिए था, जो उन्होंने नहीं किया। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा कि इस मैच के अंदर महेंद्र सिंह धोनी अगर ऊपर बल्लेबाजी करने के लिए आते तो वो दो सौ रन का आंकड़ा भी पार कर सकते थे, लेकिन उन्होंने ऊपर बल्लेबाजी करने का फैसला नहीं किया, आप जिसके चलते स्कोर कार्ड में रनों की अभाव के कारण मैच चेन्नई हार गई। तो वहीं शाहिद अफरीदी ने बयान देते हुए कहा है कि चेन्नई की टीम के खिलाफ हैदराबाद में काफी ज्यादा बेहतरीन बल्लेबाजी की है, साथ में उन्होंने बेहतरीन गेंदबाजी की है, लेकिन अगर चेन्नई की टीम की तरफ से महेंद्र सिंह धोनी बेहतर बल्लेबाजी करते तो चेन्नई की टीम को जीत मिल सकती थी, क्योंकि महेंद्र सिंह धोनी से बेहतरीन खिलाड़ी पूरी दुनिया में कोई भी नहीं है और अगर महेंद्र सिंह धोनी अपने बेहतरीन फॉर्म में है तो उनको बाकी बल्लेबाजों से पहले बल्लेबाजी करने के लिए आना चाहिए था। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा कि Ravindra Jadeja और Daryl Mitchell के खराब परफॉर्मेंस को देखते हुए आप ऊपर बल्लेबाजी करने के लिए आ सकते थे, लेकिन महेंद्र सिंह धोनी ने ऐसा नहीं किया, जिसके चलते चेन्नई मैच को हार गया। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है चेन्नई की टीम को इस मैच के अंदर किस खिलाड़ी के कारण बड़ी हार का सामना करना पड़ा? अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें और ऐसी शानदार खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।